आज हम अपने किचन में बनाएंगे chaulai ke ladoo. राम राम भाई सबको। आ, उसके लिए आपको मैंने एक पाव भर तो चौलाई लिया है, पाव भर ही गुड़ लिया है, उसमें काम हो जाएगा। चीनी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, बट chaulai ke ladoo गुड़ में बेस्ट लगते हैं। चौलाई को सबसे पहले एक दिन कम से कम दो तीन घंटे आपको धूप में सुखा लेना है, ताकि वो मॉइस्चर ना रहे उसमें और खिल के, जैसे मैं थोड़ी थोड़ी डाल रहा हूँ इसमें कढ़ाई में और वो खिल के आ रही है, वो ऐसे खिलेगी। फिर कढ़ाई थोड़ी भारी हो तो बहुत बढ़िया रहेगा, हल्की कढ़ाई में थोड़े जलने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, ठीक है, चौलाई लग जाती है। गुड़ के लिए टिप ये है कि एक चम्मच आप घी डालें, उसके बाद गुड़ डालें तो ये चिपकेगा नहीं और बढ़िया लड्डू के भी बनने के चांसेस रहते हैं। जिन्हें नहीं पता, अदरवाइज़ तो नहीं डालेंगे तो भी चल जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है ऐसे कुछ, बट है कि थोड़ा टेस्ट एनहेंस हो जाता है। तो ये एक तार की चाशनी बनानी है। अब कैसे पता चलेगा, ऐसे भी करके देख सकते हैं, बाकी आप जैसे मैंने कटोरी में करके बताया है आप ऐसे भी करके देख सकते हैं। कटोरी में डाल के देखिएगा और हाथ से हिलाइएगा तो वो देखिए इस तरह से आपको इधर उधर मतलब हट जाएगा वो पानी से। तो मतलब एक तार की चाशनी, एक या डेढ़ तार की चाशनी होती है, ठीक है। स्टार्टिंग में गर्म होता है तो हाथ का यूज़ नहीं करना है, <laughs> करछी का इस्तेमाल करना है, ठीक है, अदरवाइज़ जलने के चांसेस रहेंगे थोड़ा सा। और आप किसी भी साइज़ के मीडियम या लार्ज साइज़ के लड्डू आप बना सकते हैं। यार बच्चों के लिए फ़न एक्टिविटी है ये, आप अपने बच्चों को लगाइए कि चलो आज हम घर में वीकेंड है तो chaulai ke ladoo बनाते हैं, थोड़ा उन्हें भी पता चलेगा कि क्या पहले के लोग क्या क्या करते थे, घर में कैसे मिठाई बनती थी। हर चीज़ ऑनलाइन पे डिपेंड रहना थोड़ा ज़रूरी नहीं है आजकल। तो ये बेसिक से लड्डू हैं, इसमें कोई ख़ास एफर्ट भी नहीं लगता, कोई ख़ास इंग्रेडिएंट नहीं है, गुड़ और चुलाई है, बाकी आपके एफर्ट है और बच्चों के साथ एक फ़न एक्टिविटी हो जाएगी। इसी बहाने आप बच्चों के साथ थोड़ा घुल मिल जाएंगे और उन्हें भी थोड़े अच्छे लगेंगे। ये लड्डू ऐसे हैं जो मतलब सबको पसंद आते हैं, बच्चा तो कोई मना कर ही नहीं सकता इन लड्डुओं को। तो इस तरह से हल्का सा पानी का हाथ लगा लगा के आप इन लड्डू को बना सकते हैं। <clears throat> घी का हाथ भी लगा के बना सकते हैं ताकि हाथ पे चिपके ना, बस that's it. तो इसमें दो ती-, दो तीन मेन चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। पानी का हाथ लगाना है लड्डू बनाते टाइम, और दो तीन घंटे के लिए कम से कम चुलाई जब मार्केट से लेके आए तो उन्हें बाहर धूप में ज़रूर सुखानी है, ठीक है। उसके बाद एकदम ये बहुत सफ़ेद एकदम खिले खिले बनेंगे एकदम लड्डू, उसमें आपको थोड़ा सा भी जलने का डर नहीं रहेगा।